खेपिज में हुती ने इस राइल के तेल और में तैल अविव में एक बड़ा ड्रोन हमला किया था। इस हमले को ले कर हुती ने कहा था कि उसने तैल अविव में एक एहम टार्गेट को निशाना बनाया है। लेकिन गौर करने वाली बात ये थी कि इस हमले में जिस ड्रोन का इस्तिमाल किया गया था वो अपने आप में एक रहस्य से कम नहीं था जिसका मतलब ये हुआ कि हूती ने इस ड्रोन के बारे में कोई जानकारी नहीं दी थी हाला कि हूती ने जिस वक्त ये हमला किया था उस वक्त उसने ये जरूर बताया था कि तैल अविव पर हमले में जाफा ड्रोन यानी याफा ड्रोन का इस्तिमाल किया गया है और उसने जाफा यानी कबजे वाले फिलिस्तीन जिसे आज तेल अविव के नाम से जाना जाता है उस पर बहुत बड़ा अटेक किया था लेकिन अब हुती ने इस ड्रोन के रहसे से पूरी तरह से परदा हटा दिया है हुती की सैने मीडिया ने इस ड्रोन की लाँचिंग और एक्जिबीशन का एक वीडियो जारी किया है जिसमें इस याफा ड्रोन की खास्यतों को बताया गया है हुती का कहना है कि ये ड्रोन पूरी तरह से स्वदेशी है ये एक लंबी दूरी वाला ड्रोन है इस ड्रोन का इस्तिमाल कई उदेश्यों के लिए किया जा सकता है साथ ही इस ड्रोन को उच्चविस फोटक हत्यारों से लैस किया जा सकता है और ये रेडार और एयर डिफेंस सिस्टम को चकमा दे सकता है पूती का कहना है कि ये ड्रोन बेहद ही विद्ध्ध्वनसक है, ये एक एडवांस ड्रोन है और तकनीकी रूप से कई एहम चमताएं हैं पूती का ये भी कहना है कि इस ड्रोन का इस्तिमाल पहली बार 19 जुलाई 2014 को तैल अवेव यानि याफा पर हमले के लिए किया गया था उस वक्त इस ड्रोन ने सीधा हमला किया जिसमें एक इसराइली सेटलर की मौत हो गई थी जबकि कई घायल हुए थे और इस हमले के बाद ही इसराइल ने यमन के होदेदा शहर में बने तेल डीपो पर कई एर स्ट्राइक की थी जिन में भयान अगधमाके हुए थे और कई लोगों की मौत भी हो गई थी वहीं तेल अविव पर हमले के बाद हूती के प्रवक्ता ब्रिगेडियर जनरल यायसारी ने तुरंत तेल अविव को एक असुरक्षित इलाका घोशित किया था और इसे हूती के हमलों का वैद टारगेट भी बताया था और यायसारी ने ये भी कहा था कि हम इसराइल के भीतर एहम टारगेट्स पर हमला करने से बिलकुल भी नहीं हिचकेंगे और तो और यायसारी ने ये भी कहा था कि यमन के लोग एक लंबी जंग के लिए तयार हो र इड्वांस ड्रोन है जो महतुपूर्ण रन्नीतिक और तक्नीकी शम्ताओं से लैस है यह लॉंग रेंज और बेहद ही विध्वनसक ताकत से लैस है अब्दुल्मलिकल हूती ने ये भी कहा था कि इस ड्रोन द्वारा इसराइल के काफी भीतर हमला करना एक नया और महतुपूर्ण बदलाव है इस से इसराइल में काफी परेशानी हुई है और बाहरी ताकतों की एक मिसाल भी कायम हुई है अब्दुल्मलिकल हूती ने अपने बयान में ये तक कह दिया था कि याफा पर हमला करना इसराइल के लिए मानसिक रूप से एक बहुत बड़ा जटका है यहां तक की इसराइली ने तरत्तुने भी इस बात को माना है हाला कि जिस ड्रोन से ये हमला किया गया था उस ड्रोन को लेकर अब्दुल्मलिकल हूती का कहना है कि ये ड्रोन पूरी तरह से यमन में बनाया गया है और हूती की एर फोर्स ने इसे लॉंच किया था मलिक ने उन सभी आरोपों को सिरे से खारिज कर दिया जिनमें ये कहा गया था कि इस ड्रोन को किसी अन्य देश या पक्ष ने बनाया है